Hello dear students, today we study now chapter 3 square and square root of MCQ question. बेटा क्वेश्चन नंबर वन है इसमें how many twos are there in the prime factorization of 800 800 की प्राइम फैक्टराइजेशन में टू कितनी बार काउंटिंग होता है? बेटा आप देखिए जैसे 800 है तो जब 800 के हम फैक्टर्स कर रहे हैं तो 800 को हम क्या लिख सकते हैं बेटा? 8 मल्टीप्लाई 100 8 मल्टीप्लाई 100 8 को हम क्या लिख सकते हैं? Two into two into two और आप इसको ten into ten ten two into five होता है और ये टेन टू इंटू फाइव होता है। तो अब टू की काउंटिंग करते हैं तो one two three four five तो कितने टाइम टू काउंटिंग हुआ बेटा? एट में तो थ्री टाइम्स तो ही हो गया बेटा। और हंड्रेड को क्या लिखा आपने? टेन इंटू टेन एक टेन में वन टाइम टू हो गया और एक वन टाइम ही हो गया तो one two three four five तो कितने टाइम्स आ गया बेटा? फाइव टाइम्स तो इसका कौन सा ऑप्शन राइट होगा? बी ऐसे सोल्व करना है बेटा forty nine square minus forty eight square ये A square minus B square बेटा यूजिंग the identity identity कौन सी? A square minus B square जब A square minus B square होता है तो ये किसके इक्वल होता है बेटा? ए प्लस बी और ए माइनस बी जब A plus B A minus B है तो इसमें ए क्या है हमारे पास? 49 और बी क्या है? 48 तो इसका मतलब 49 प्लस 48 और 49 माइनस फोर्टी एट हम इसको इसके अकॉर्डिंग ओपन कर लें। जब यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग ओपन करेंगे तो क्या जाएगा? 49 प्लस 48 और 49 माइनस फोर्टी एट तो बेटा 49 में से 48 लेस देन हुए तो वन आ गया, ये तो वन आ गया। और दोनों को इन्हें प्लस करा तो nine eight seven one four और फोर एट और वन नाइन नाइन्टी सेवन तो नाइन्टी सेवन इंटू वन तो ninety seven into one is equal to कितना आ गया? नाइन्टी सेवन तो कौन सा ऑप्शन राइट आ गया इसका? बी क्योंकि because क्योंकि using the identity A square minus B square equal होता है A plus B A minus B यहाँ पे ए क्या है? फोर्टी नाइन और बी क्या है? फोर्टी एट तो फोर्टी नाइन और फोर्टी एट एक बार तो प्लस कर दीजिए और वन टाइम माइनस जब फोर्टी नाइन में से फोर्टी एट को माइनस करा तो वन आ गया। वन की मल्टीप्लाई इन दोनों के सम में करी, इनकी सम कितना है? नाइन्टी सेवन तो नाइन्टी सेवन मल्टीप्लाई वन कितना आ गया? नाइन्टी सेवन आ गया। बट हमें नहीं सिंप्लीफाई करना है और इसकी सिंप्लीफाई करके इसकी वैल्यू बतानी है और बताना कि इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट है आपका। सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी एट को हमने प्राइम फैक्टराइज किया। हम इसे क्या लिख सकते हैं बेटा? Three into three into seven because three three जा नाइन और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी एट को हम क्या लिख सकते हैं? Two into two into seven. अब हम इसके पेयर देख रहे हैं, एक थ्री का पेयर ये भी बन रहा है, एक टू का पेयर ये बन रहा है और एक सेवन का पेयर कंप्लीटेड बन गया। तो इस Square Root से क्या नंबर बाहर आ जाएगी? एक तो थ्री, एक टू और एक सेवन। अब इनकी मल्टीप्लाई करो, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स सेवन जा कितना होता है? फोर्टी टू। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन राइट है बेटा इसमें? इसका फोर्टी टू राइट है। हमें इस नंबर का बेटा Square Root निकालना है। तो Square Root निकालने का सबसे ईजी वे ये होता है कि बेटा कोई भी यदि नंबर दी हुई है आप उसकी पेयर बनाइए डेसिमल नंबर की, आप लेफ्ट से राइट डायरेक्शन में बनाते हैं और आपकी जो इंटीग्रल वैल्यू जो होती है बेटा डेसिमल के बाद वाली नंबर को बोलते हैं हम डेसिमल।
नंबर डेसिमल फ्रैक्शंस, और इससे पहले वाली को बोलते हैं इंटीग्रल। इंटीग्रल जो होते हैं वो इधर से आपके राइट हैंड से लेफ्ट की तरफ पेयर बनाए जाते हैं, और जो डेसिमल फ्रैक्शन वाले होते हैं उनको हम क्या करते हैं बेटा, लेफ्ट से राइट की तरफ। अब हम इसके पेयर बनाते हैं वन टू, एक पेयर ये बन जाएगा, एक पेयर ये बन जाएगा। तो इस पेयर बैंड के लिए जब जो टू जीरो है तो वन जीरो आ जाएगी, और एट्टी वन के लिए नाइन, तो इसका मतलब कौन सा रिजल्टेंट आ जाएगा इसका, जीरो पॉइंट जीरो नाइन। चाहे आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, जब zero point zero nine, zero point zero nine की टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे आप तो फोर डिजिट बाद डेसिमल आएगा nine into nine eighty one, तो इसका मतलब फोर डिजिट बाद, तो कौन सा ऑप्शन है इसका, सी। बेटा how many perfect square number is lies between sixteen and eighty one. पहले तो आप ये देखो कि ये जो नंबर है सिक्सटीन किसका स्क्वायर है, तो we know that आपको पता है ये फोर का स्क्वायर है, और एट्टी वन किसका है, नाइन का। तो ये जो सिक्सटीन है ये तो फोर का स्क्वायर है, और एट्टी वन ये नाइन का स्क्वायर है। तो फोर और नाइन के बिटवीन कौन कौन सी नंबर आई बेटा, एक तो फाइव, एक सिक्स, एक सेवन और एक एट। तो ऐसी कितनी नंबर्स आएंगी जिनके इनके बिटवीन परफेक्ट स्क्वायर आएगा, एक तो फाइव का स्क्वायर आएगा, एक सिक्स वाले का स्क्वायर आएगा, एक सेवन का, एक एट का। तो ये कितनी नंबर हुई, काउंट करो, फोर। तो ये कितनी नंबर है, फोर। तो इसके लिए कौन सा ऑप्शन राइट है इसका, फोर ऑप्शन राइट होगा। How many perfect square number is lies between two hundred and five hundred. इस बार आपसे हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बिटवीन पूछा है। जब हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बिटवीन फाइंड करना है तो इसी तरह से हम इसमें क्वेश्चन में सोल्व करेंगे। अब देखो बेटा, जब हंड्रेड है तो ये तो किसका है, टेन का स्क्वायर है, और फाइव हंड्रेड से जस्ट पहले वाली यदि कोई नंबर लें तो हम ये चेक करते हैं, जैसे कि हमारे पास ये टेन है और यदि हम फिफ्टीन का स्क्वायर करते हैं, सिक्सटीन का स्क्वायर करते हैं, तो उसके बिटवीन जितनी भी नंबर से रियलाइज करते हैं तो हम ये चीज़ देखते हैं कि ये हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बिटवीन ऐसी कितनी नंबर्स हमारी हैं जिनको हम काउंटिंग करें। तो काउंटिंग करते हैं तो इसका मतलब कितनी नंबर्स ऐसी हैं हमारे पास, ट्वेल्व नंबर्स ऐसी आएंगी बेटा जो हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बिटवीन लाइज होगी। जैसे हमने इसमें सिक्सटीन और एट्टी वन का सिक्सटीन के लिए चेक किया है तो ये तो फोर का स्क्वायर है और ये किसका है, नाइन का स्क्वायर। ऐसी हमें इस बार इनके बिटवीन बतानी है कि कितनी नंबर लाइज कर रही है, तो उनके बिटवीन हमें बतानी है, क्योंकि हमने बेटा ये सिक्सटीन और एट्टी वन ही काउंट किया था, इनके बिटवीन किया था, तो हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बिटवीन करना है। अब हम करते हैं तो इलेवन का स्क्वायर देखो, जब हमने करा तो इलेवन का स्क्वायर पहले वन हंड्रेड ट्वेंटी वन आ गया, ट्वेल्व का स्क्वायर किया तो one hundred forty four, thirteen का स्क्वायर किया तो कितना आ जाएगा one hundred sixty nine, fourteen square करेंगे तो फोर्टीन स्क्वायर कितना आ जाएगा बेटा आपका वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। ऐसे फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे तो ऐसे नेक्स्ट ट्वेंटी का स्क्वायर करो तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर तो ज़्यादा जाएगा, ट्वेंटी फोर का करेंगे तो ट्वेंटी फोर स्क्वायर कितना आ जाएगा बेटा फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, ये भी ज़्यादा होगा तो इससे कम करो ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, तो चेकआउट कर लेंगे इस तरह से इसकी नंबर यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी है। तो ऐसी कितनी नंबर काउंटिंग होगी बेटा जब काउंट करेंगे ट्वेल्व, तो ऐसी नंबर ट्वेल्व से। What is the sum of the first ten odd number, starting की फर्स्ट टेन ओड नंबर का सम। अब ओड नंबर क्या होती है बेटा, ओड नंबर होती हैं जो आपकी ये टू से डिविजिबल नहीं होती है। अदरवाइज जिन जिन नंबर्स की last of ones digit zero two four six eight नहीं होता, यदि कोई नंबर है और उसके बाद में उसकी डिजिट में zero two four six eight नहीं है तो वो नंबर हमारी क्या है, ओड है। और हमें ऐसी फर्स्ट टेन ओड नंबर्स का सम बताना है। तो सबसे पहले फर्स्ट टेन ओड नंबर कौन कौन सी होगी, पहले तो वन ही होगी बेटा, फिर थ्री होगी, फिर फाइव होगी, फिर सेवन होगी, फिर नाइन होगी, फिर आपके पास इलेवन होगी, थर्टीन होगी, फिफ्टीन होगी। इस तरह से काउंट करो, one two three four five six seven eight nine और टेन। अब टेन होगी। अब इन सबको प्लस कर दीजिए। जब हम इन सबको टोटल प्लस करेंगे तो इनका रिजल्टेंट कितना आ जाएगा बेटा, थ्री और वन फोर, फोर और फाइव नाइन, नाइन और सेवन सिक्सटीन, सिक्सटीन और नाइन, सिक्सटीन और नाइन कितने हो गए बेटा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और अलेवन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और थर्टीन फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और फिफ्टीन सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर और सेवनटीन, सिक्सटी फोर और सेवनटीन एडिट करो बेटा, सिक्सटी फोर और सेवनटीन, सेवन और फोर इलेवन वन, तो एट्टी वन, एट्टी वन और कितने बेटा नाइनटीन एडिट कर दो तो कितना हो गया बेटा वन हंड्रेड। तो कितना कौन सा ऑप्शन राइट होगा इसका, ए, तो वन हंड्रेड। तो first the sum of the ten of odd numbers one hundred आ जाएगा। लेकिन बेटा यदि हम इसके लिए एक सिंपल सा ऑफ रिजल्टेंट अप्लाई करें तो हम उस नंबर ऑफ क्वांटिटी में इसकी वैल्यू को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो what is the sum of the first ten of odd numbers, तो कितनी होगी बेटा वन हंड्रेड। ऐसी find the sum of five plus seven plus nine plus twenty one, इस तरह से इनका, इनका सम फाइंड आउट करना है। तो same as do it, example question number seven की तरह हम क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व कर सकते हैं।